नरेद मोदी जी के तीन ब्रह्म अस्त्र है तीन हतियार है पहला अस्त्र है EVM दूसरा हतियार है धर्मान्धता और तीसरा हतियार है ED, IT, CBI, NIE लोगों के मन में एक EVM के बारे में जड़ विश्वास कम होता जा रहा है प्रदर्शन हो रहे हैं क्या चुनाव आयोक का आज व्यवार निश्वक्षता से है क्या शे महिने में मानी चुनाव आयोक को 28 पॉलिटिकल पार्टी से मिलने का समय तक नहीं मिला हम ऐसे चुनाव आयोक पर कैसे भरोसा करेंगे अभी विद्वान हमारे सुधान शुत्र वेदी जी ने जो अपना भाशन दिया वो मूल रूप से उसी विचारधारा पर केंद्रित था जिस विचारधारा से वे आते हैं अंग्रेजों ने फूट डालो और राज करो की नीती अपना कर इस देश पे राज किया और उन्हीं से प्रेड़ ना लेकर आज भरती जनता पार्टी और राश्टि सविम से वकसंग इस देश में जिस प्रकार से फूट डालो और राजकरो की बात कर रहे हैं उसी पर उनका पूरा भाशन केंद्रित था मैं तो उनसे इतना ही कहना चाहता हूँ उन्होंने 500 वर्षों बाद भगवान राम को उन्होंने स्थान दिलवाया 500 वर्षों बाद नरेद मोदी जी इतने महान है कि 500 वर्षों बाद भगवान राम को वो मंदिर में ले आए लेकिन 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 नीरव मोदी जैसे लाखों करोर रुपे लेकर भागे हुए लोगों को वापस नहीं ला पाई ये लोग कहां है वो लोग जो आपने वादा किया था कि काला धन वापस लाएंगे भगोड़ों को वापस लाएंगे कहां है वो आप बात वही है इन्होंने केवल अपने पहले हिंदू मुसल्मानों को बाटा अब भगवान राम के भक्तों को आप बाटते हैं ये मैं आपसे कही देता हूँ मैं आपसे कही देता हूँ सीट पर बैठ करना बोलें जबती महदें अब मंदिर वहीं बनाएंगे मंदिर जहां बाबरी मजदित तोड़ी वहां नहीं बनाया वो वो जहां कॉंग्रेस पार्टी ने भूमी अधिगरेट की थी और जहां श्रिला नियास कराया था वहां मंदिर का निर्मान कराया है इनका वहीं मंदिर वहीं बनाएंगी का कारण यह था कि जब तक मस्जिद नहीं तूटेगी तब तक इनका उद्देश पूरा नहीं होगा यहीं भारत जोड़ो यात्रा हमें हम लोगों ने नफरस छोड़ो भारत जोड़ों का संदेश लेकर राहुल गांदी याज यात्रा कर रहे हैं, मानिर रवती मोदे, हमेशा नरेंद मोदी जी कहते हैं, सबका साथ, सबका विकास, बाद में जोड़ा सबका विश्वास और अब कहरे हैं सबका प्रियास, मैं तो आप से इन्वर्द करना चाहता हूँ, हर पहलू पर मोदी जी वि लेकिया है लेकिन वो सारी योजनाएं जिन पर ये सफलता का श्रे ले रहे हैं ये सारी योजनाएं कॉंग्रेस पार्टी के द्वारा स्प्रारम की जारी योजनाएं थी जिनको अलग अलग नाम दे दिया गया जंधन के बात की जंधन का नाम बदला गया लेकिन छोटे-छो परोटिये खातेदारों का खाता खुलवाने की शुरूआत कांग्रेस पार्टी ने की थी। मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि यह बात सब का साथ सब का विकास की बात करते हैं। लेकिन सर ये कुछ का साथ, कुछ का विकास और कुछ का विश्वास इससे ज्यादा नहीं बढ़ पाए। क्योंकि ये बड़े नतीजों की बात करते हैं, 200 पार, 300 पार, लेकिन प्रतिशत वोट 40 प्रतिशत से कम आते हैं। इसलिए कहां से कहा दिया सबका साथ, सबका विश्वास, विश्वास, मानी सहबाती महोदे, तब होगा जब इस देश के हर वर्ग, हर धर्म के पालन करने वालों लोगों का ये विश्वास अरजद करेंगे। इन्होंने डॉक्टर मरमहन सिंग ची बारे में एक बिलकुल असत्ते ब्यान दिया है। उन्होंने कभी नहीं कहा जिस बारे में उनका उल्लेक किया है। मैं आपसे कहना चाहता हूँ, नरेन मोदी जी के तीन ब्रह्म अस्त्र है, तीन हतियार है, पहला अस्त्र है EVM, दूसरा हतियार है धर्मान्दता, और तीसरा हतियार है ED, IT, CBI, NIA. भारत, विश्ट का सबसे बड़ा लोगतंत्र है, मदर अव डिमॉक्रसी कहा जाता है, लेकिन सफल लोगतंत्र के लिए निश्पक्ष माननी चुनाव आयोग आवश्यक है. आज मैं आपसे कहना चाहता हूँ, लोगों के मन में एक EVM के बारे में विश्वास कम होता जा रहा है, प्रदर्शन हो रहे हैं, 28 पुलिटिकल पार्टीज ने कुछ प्रश चुनाव आयोग के सामने रखे, नर्सिमा जी हमारे बैठे हुए, इन्होंने खुद में किताब डाली थी, मैं आपसे कहना चाहता हूँ, कि क्या चुनाव आयोग का आज वेवार निश्वक्षता से है क्या, 28 राजनेतिक दल्वा ने उनसे मिलने का समय मांगा, 6 महिने में माननी चुनाव आयोग को 28 पुलिटिकल पार्टीज से मिलने का समय तक नहीं मिला, हम ऐसे चुन उचितम नयायले ने अपना सुझाव भेजा कि चुनाव आयोग के सुदस्यों के चैन के लिए माननी मुख्यानाधिश उचितन नयायले के उनको भी उसका सद्निती का सदस बनाया जाए, लेकिन प्रधान मंत्री जी को रास नहीं आया, और उन्होंने यहां से बिल पास कर लिया जब सारे हविपक्ष के संसत सदस्यों को उनको उन्होंने इसकासित कर दिया और क्या किया कि प्रधान मंत्री जी के अलावा प्रधान मंत्री जी द्वारा मनोनीत मंत्री भी उसका सदस्यों का मतलब कि तीन सदस्यों में दो जब प्रधान मंत्री जी की द्वारा हों तो उससे क्या उम्मीद की जाए और यही नहीं है आज ये बात साफ हो गई है कि बी एल के अंदर चार डारेक्टर्स इंडिपेंडेंट डारेक्टर्स की न्युक्ति किनकी हुई है भारती जनता पार्टी के लोगों की साफ़ती जी मौदे हमारा हमारी मांग क्या है आज कंप्यूटर साइंस इतना आगे बढ़ चुका है कि हमारा जो मकसद है वोट डालने का क्या वो उसका निरने हमको मिलता है क्या आज सौफ़वेर निरने करता है कि आपको मशीन क्या नतीज़ा देती है हमारी मांग क्या है ह कि माननी चुनाव आयोग को वो सौफ्टवेर पब्लिक डुमेन में लाना चाहिए हमारी क्या मांग है ये मेरा अधिकार है एक वोटर के नाते एक वोटर के नाते अधिकार है कि मैं जिसे वोट चाहूँ उसको वोट पड़े कि इस पूरे विश्वे केवल पांच देश ऐसा है आज है जहां एवियम के माध्यम से चुनाव हो रहा है उसमें से ऑस्टेलिया में जो सौफ्टवेर डाला जाता है वो पब्लिक डुमेन में है मैं पूछना चाहता हूँ आपके माध्यम से प्रधान मंती जी और पूरे मंती मंदल से क्या कारण है कि वो सौफ्टवेर बताने में क्यों इतने परेश्ट करते हैं क्या डर है उन लोगों को आज जब मांग उठ रही है जन्नमानस में चारों तरफ से कि हमें इवियम नहीं चाहिए उस समय पूरे देश में पूरे देश में इवियम का प्रचार करने के लिए चुनाव आयोग प्रदर्शन कर रहा है अरे हमें प्रदर्शन करने के आवशक्ता नहीं है आप हमारी बात यतनी से मान लीजिए या तो आप बैलेट पेपर से चुनाव कराईए जो 2018 में कॉंग्रेस पार्टी ने ICC resolution में अपना मत रखा था उस पर हम आज भी कायम है और यदि आपको इवियम से इतना ही प्रेम है तो आप हमारे हाथ में वीवी पैट स्लिप जब नीचे गिरती है तो उसको हमेरे हाथ में दे दीजिए और हम जाकर मत पेटी में डाल देंगे इसमें क्या इतराज होगा माननी अद्रक्ष मौदे स्वबपती मौदे मैं आपसे इतना अनुरूद करना चाहता हूँ कि दूसरा हतियार इनका धर्मान दिता का है धर्म से इनका कोई नाता नहीं है हिंदुत एक आइडेंटिटी थी सावर करजी ने जिसको नाम दिया था और उन खुनने कहा था इससा कोई धर्म का लेना देना नहीं है लेकिन बिना धर्म का उप्योग करे राजनीती में भारती जनता पार्टी जनता की बीच में चुनाव में नहीं जा सकती और यहां तक करना तक के चुनाव में नरेंद मोदी जी खुद उन्होंने वहाँ पे आहम सभा में कहा बज़वंग बली का नाम लो और कमल के फूल पर बटन दबाओ चुनाव आयोग माननी सभाबती मौदे मेरी आपतीस बात की है कि अगर थोटी बोटी बात भी अगर कोई और अन्य दलका कर देता उसको नोटिस मिल जाता लेकिन खुले रूप से नरेंद मोदी जी ने रेप्रेजेंटेशन आप पीपल्स आट का धर्म के नाम पर ये व्यवसाई कर रहे हैं वो राम बंदिर का निर्माण जो की नर्सेमा राव जी ने रामा लेटरस को सौपा था चार वो शंकरा चार और स्वामी रामा नंदर चार के राम निर्माण चारे जी पांच आफिसलोगों का आमाले ट्रस बनाया उसके हाथ में क्यों नहीं दिया किसको दिया विश्य फरिश्य के हाथ में जै कर निर्मोही ए खाणा यह पूरे तरीके साहिए दस मिनट में नहीं पांच मिनट तो गया भी जो हमारे पास सुछतिऊ हूं दस सτε देखें, आपन ने, देखें मेरी इने बारे में, सर आप 5 मिन्den का समय और दीजेएद दो बाती मुझे और करना हैं आपको 5 मिन्त दिया गया था, और अलोड ने दस मिनेट हो गया है, 5 मिनिट समय तैट था आपके लिए внимание पिजय से देखिए बात ये हैं आप कौन बात ये हैं हमारे हमारे लीडर आप आपोजीशन का का समय हमारे इसमें नहीं रखा जाना चाहिए जो यहां क्योंकि वो इनका अधिकार है अभी जो नियमत है उसी कमसार चलेंगे प्रीज आप कौन कूर करें मैं आप से कहना चाहरा था कि पीपल्स एपिटरेशन एक्ट का वाइलेशन हो रहा है उस पर कोई संग्यान में नहीं लिया जा रहा है मैं आप से इतना कहना चाहता हूँ कि आज तीसरा हतियार इनका है एडी आईटी सीबी आई एना इंका इसमें मोधी जी को कहते हैं मेरी ग नेता उन पर सतर हजार करोग का गोटाला है उनको मैं जेल भेड़ूगा लेकिन तीन दिन बाद क्या हुआ साबाती मोधे जेल भेजने के बजाए उनको मुख्यमत मना दिया गया देवेंट फॉंटविस कहते थे दादा चकी पीसिंग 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 आद दादा जेल कि पूरी तरह से भारती जनता पार्टी एंटी पूर है शुरू से रही है कोई नई बात रही है पूरे कॉर्परेट्स के पक्षपहिलन का पूरी रही है पूरा और इसलिए कि हमारे जो डारेक्टर प्रिंसिपिल्स में असमानता दूर करने का ने था उससे अलग अमीर और गरीब का असमानता बर्टी जली जा रही है मैं आपने कहना चाहता हूं इसके बहुत सारी बाते हैं और इसे के साथ साथ हमारे पूरे देश में जर्नलिस्ट एक्टिविस्ट वो लोग है उनको जेल भेजा गया रही है तो मिर्स मों नो सर टू मिर्स मों सर टू मिर्स मों सर पूरे देश में एक्टिवेज जर्नलिस्ट टूडन्स इनको पराद लगा कर बेल नहीं दिया गया है क्या भीमा कोड़े गाओं के हो सीए एनर्सी के हो जेनियो की इनके सब के खिलाफ कारवाई की मैं आप से एकी बात कहना चाहता हूँ इस देश एंडिया के ऐलाइंस पार्टनर बीजेपी के जो अलाइंस पार्टनर ने लिए उनके लिए मेरी एक जो कविता उन्नीस ओचालीस ने लिखी गे थी उनमें पढ़के सब्सक्राइब वो उसे में खतम करें वो पेस्टा बार्टे ने लिखी थी फिर्स दे इंप आद सल reden के लिए हो ज्य वो झाब जा यहांक्णे को कmade अगष ऑनड़ स्ब्सक्राइध में आप जाब वोड़ ऑन में लोजये के लिए खायांकिटर यहांक्या लिए बिएकटल करेंगल से बिएँड़ और को झाल झाल